Hello friends, I am your study mate SARIKA RAMOLA और आज हम करने वाले हैं national international current affair July 2024। Friends, इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उनसे रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे, तो मैं आपको यहाँ पे इससे रिलेटेड चीज़ें बताऊंगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए, पहला क्वेश्चन है, हाल ही में साहित्यिक योगदान के लिए पेन पिंटर पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अरुंधति रॉय इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर एक दो चीज़ें और देख लीजिए, जैसे जो पेन पिंटर पुरस्कार 2024 है, ये तो अरुंधति रॉय को दिया गया, और साथ ही जो ये स्टार्ट किया गया पुरस्कार ये 2009 में प्रारंभ किया गया, स्टार्ट किया गया। ये जो पुरस्कार दिया जाता है इंग्लैंड, आयरलैंड और जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ के राइटर होते हैं, साहित्यकार होते हैं, उन्हें दिया जाता है, जो अपने साहित्य को अंग्रेजी भाषा में लिखते हैं। उसमें नाटक हो सकता है, कथा हो सकता है, ऐसी कोई भी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। तो इस बार अरुंधति रॉय को मिला है। और यहाँ पे एक चीज़ और याद रखिएगा, अरुंधति रॉय को बुकर पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। कब? 1997 में, ठीक है। तो ये चीज़ें और याद रखिएगा आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है इम्पॉर्टेंट, 24 जून को 18वीं लोकसभा का पहला सत्र प्रारंभ हुआ, ठीक है, 24 जून 2024, ठीक है। अभी लोकसभा चुनाव हुए 18वीं लोकसभा के लिए, तो इस दौरान नवनिर्वाचित सांसदों को शपथ किसने दिलाई, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भर्तृहरि महताब इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहीं पे मैं आपको बता दूं, जो लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर रहे वो कौन रहे? भर्तृहरि महताब रहे। और इनका काम ही क्या होता है, प्रोटेम स्पीकर के दो काम होते हैं। पहला, जो नवनिर्वाचित सांसद होते हैं इनको शपथ दिलाते हैं, और दूसरा जो नए लोकसभा स्पीकर यानी अध्यक्ष बनेंगे उनका चुनाव करवाते हैं। तो इसीलिए जो प्रोटेम स्पीकर होता है उसका चुनाव किया जाता है। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछ लिया जा सकता है कि 18वीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन रहे, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा भर्तृहरि महताब। चलिए तीसरा क्वेश्चन है, ये भी 18वीं लोकसभा से रिलेटेड है। 18वीं लोकसभा के लिए लोकसभा अध्यक्ष किसे चुना गया? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ओम बिरला इसका राइट आंसर हो जाएगा। लगातार दूसरी बार इन्हें लोकसभा अध्यक्ष के लिए चुना गया है और इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है अगर ये किस लोकसभा सीट से सांसद रहे हैं, तो राजस्थान कोटा सीट से, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, जो लोकसभा अध्यक्ष होता है वो एज अ स्पीकर कभी भी शपथ ग्रहण नहीं करता है, ठीक है, बल्कि वो एक सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण कर लेता है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा विपक्ष के नेता अगर आपसे पूछे जाएंगे तो कौन हो जाएंगे? राहुल गांधी।
चलिए चौथा क्वेश्चन है, भारत व अन्य किस देश के मध्य तेरहवां मैत्री युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? थाईलैंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जो मैत्री युद्ध अभ्यास भारत और थाईलैंड के बीच में होता है ये शुरू किया गया 2006 से, इसे भी याद रखेंगे। अगर आपके पास क्वेश्चन आता है कि भारत व थाईलैंड की नौसेना के मध्य कौन सी एक्सरसाइज होती है, तो वो होती है इंडो थाई कारपेट एक्सरसाइज। और अगर पूछा जाता है कि भारत और थाईलैंड की वायुसेना के बीच कौन सा अभ्यास होता है, तो सियाम भारत अभ्यास इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अभी यहाँ पे फोकस करते हैं किस पे, मैत्री युद्ध अभ्यास पे, जो भारत और थाईलैंड के बीच में संपन्न हुआ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंडर 23 एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2024 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पे रहा? ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहले स्थान पे रहा और 8 पदक के साथ, जिसमें से 4 गोल्ड मेडल, 2 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज मेडल। ठीक है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। और अगर क्वेश्चन आता है कि ये चैंपियनशिप कहाँ पे आयोजित की गई, तो जॉर्डन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसियान देशों के मध्य सीमा पर भुगतान को आसान बनाने के लिए कौन सा एक बहुपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय पहल शुरू की गई? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? प्रोजेक्ट नेक्सस इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसमें क्या किया गया, जो भारत का आरबीआई है और चार भारत जो आसियान कंट्री हैं अदर, ठीक है, चार आसियान कंट्री, उनमें मलेशिया हो गया, फिलीपींस हो गया, सिंगापुर और थाईलैंड, इन्होंने जो सीमा पर भुगतान किया जाता है, पेमेंट की जाती है, उसको आसान बनाने के लिए एक पहल शुरू की गई है जिसको नाम दिया गया है प्रोजेक्ट नेक्सस। ठीक है, चलिए यहाँ पे जो आसियान है इससे रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जैसे आप देखिए जो आसियान है इसका पूरा नाम क्या है, तो इसका पूरा नाम है association of South East Asian nation, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। इसकी स्थापना अगर आपसे पूछी जाए तो 1967 में इसकी स्थापना हुई। इसका जो मुख्यालय है वो है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में। ठीक है, चलिए सातवां क्वेश्चन है, जुलाई 2024 को चौबीसवां शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो कजाकिस्तान में, और कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना वहाँ पर किया गया। और इसका जो मेन उद्देश्य था कि जो आपसी देश हैं उनमें किस प्रकार से सहयोग किया जाए, साथ ही इसमें जो रशिया और यूक्रेन वॉर है इस टॉपिक पर डिस्कस करने के लिए भी ये बुलाया गया था। दो तीन चीज़ें आप एससीओ के बारे में जान लीजिए, शंघाई सहयोग संगठन के बारे में, कि इसकी स्थापना हुई थी 2001 में। ठीक है, और इसका मुख्यालय है बीजिंग चीन में। कभी आपसे पूछा जाए कि सी सॉरी एस सी ओ का जो ऑफिशियल लैंग्वेज लैंग्वेज है वो क्या है, तो चाइनीज़ और रशियन इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हाथरस में एक सत्संग के दौरान बड़ा हादसा हुआ, हाथरस किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि घटना कब की है? 2 जुलाई की, जिसमें 120 से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हुई और कई लोग इसमें घायल हुए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने ukpsc उम्मीदवारों की सहायता के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? निर्माण पोर्टल इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आपको दो चीज़ें याद रखनी है कि ये जो फ़ायदा होगा निर्माण पोर्टल के माध्यम से ukpsc में ऐसे स्टूडेंट को जो एससी, एसटी, फीमेल और थर्ड जेंडर होंगे उनको, और वो भी कौन जिनकी इनकम 8 लाख से कम होगी, अगर वो लोग प्रीलिम्स निकालते हैं तो मेंस और इंटरव्यू की तैयारी के लिए उनको सहायता हेल्प की जाएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघाई सहयोग संगठन का 10वां सदस्य कौन बना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बेलारूस इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसी के साथ इस संगठन में कितने सदस्य हो गए हैं? 10 सदस्य हो गए हैं। ठीक है, आप चाहें तो इसमें नाम भी लिख सकते हैं। इसमें है कजाकिस्तान, भारत, चीन, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, पाकिस्तान, रूस, ईरान और 10वां बेलारूस। ठीक है, ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में हेमंत सोरेन कौन सी बार झारखंड के मुख्यमंत्री बने हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीसरी बार बने हैं और तेरहवें मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश की टीम को हराकर आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट कप 2024 का खिताब जीता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? साउथ अफ्रीका इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसी के साथ भारत ने टी ट्वेंटी का ये दूसरा खिताब जीता, जो पहला 2007 में जीता ये महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में जीता, और जो 2024 में जीता इसके कप्तान कौन थे? रोहित शर्मा। इसमें जो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट मिला है वो जसप्रीत बुमराह को मिला है और प्लेयर ऑफ द मैच मिला है विराट कोहली को। ठीक है, यहाँ पे कभी-कभी अगर पूछ लिया जाए कि विनिंग राशि कितनी होगी तो भारत को मिला है, जो कि जिसने कि ये ट्रॉफी जीती है, भारत को मिला है 2.45 मिलियन डॉलर मिला है। और जो सेमीफाइनल में, सॉरी, जो फाइनल में हारी है टीम दक्षिण अफ्रीका, उसको मिला है 1.28 मिलियन डॉलर। तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट तेरहवां क्वेश्चन है, हाल ही में मसूद पेजेशकियान किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ईरान के राष्ट्रपति, और ये ईरान के नौवें राष्ट्रपति बने हैं। ईरान के जो राष्ट्रपति थे इब्राहिम रईसी, इनकी मृत्यु हो गई थी हेलीकॉप्टर दुर्घटना में। इसके बाद यहाँ पर चुनाव करवाए गए जिसमें मसूद पेजेशकियान जीते और यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि ईरान की संसद को क्या कहा जाता है, तो मजलिस, मजलिस या जैसे भी प्रोनाउंस किए तो इसको मजलिस कहा जाता है, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे। साथ ही ईरान दुनिया का सबसे बड़ा शिया मुस्लिम देश भी है। चौदहवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच किसे बनाया गया है, किसे चुना गया है मुख्य कोच? तो राइट आंसर हो जाएगा गौतम गंभीर को, और इन्होंने जगह ली है राहुल द्रविड़ की। गौतम गंभीर का जो कार्यकाल होगा वो होगा 2027 तक रहेगा। गौतम गंभीर की बात करेंगे तो आईपीएल 2024 का जो खिताब जीता था कलकत्ता नाइट राइडर्स ने, इसके कोच भी रहे ये गौतम गंभीर। 2007 में जब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत ने जीता और 2011 में वनडे वर्ल्ड कप जीता था तो उस समय भी टीम का हिस्सा रहे हैं, ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए भारतीय टीम का सेफ the mission किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? गगन नारंग इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिन्होंने इन इंडिया को रिप्रेजेंट किया था शूटिंग में लंदन ओलंपिक 2012 में और ब्रॉन्ज मेडल जीता था, इसे भी ध्यान रखेंगे आप। इससे पहले मैरी कॉम को ये पोस्ट ऑफर हुई थी जिसमें उन्होंने इसे मना कर दिया था, ठीक है, सेफ the mission बनने के लिए। इसके अलावा अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि पेरिस ओलंपिक 2024 में ध्वजवाहक कौन होंगे, तो ए और सी, पीवी सिंधु और शरद कमल, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, जो सेव the mission होता है वो ओलंपिक गेम्स का, गेम्स का एक प्रमुख अधिकारी होता है जो किसी देश की जो ओलंपिक टीम होती है उसको लीड करता है, उसका नेतृत्व करता है, ठीक है। सोलहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा प्रोजेक्ट परी की शुरुआत की गई है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? संस्कृति मंत्रालय इसका राइट आंसर हो जाएगा। परी की जो फुल फॉर्म है वो है पब्लिक आर्ट ऑफ इंडिया, ठीक है, तो इसे भी ध्यान रखिएगा, कभी इसकी फुल फॉर्म पूछ ली जा सकती है। और इसका जो मकसद है, देखिए जो छियालीसवीं वर्ल्ड हेरिटेज कम्युनिटी की बैठक होने वाली है वो भारत में होने वाली है और इसका जो उद्देश्य है भारत की पुरानी लोक कला और संस्कृति को आधुनिक विषय और नई तकनीकी के साथ मिलाकर एक नई कला बनाना है। तो प्रोजेक्ट परी जो स्टार्ट किया गया है वो किसके द्वारा? संस्कृति मंत्रालय के द्वारा किया गया है, ठीक है। चलिए सतवां क्वेश्चन है, हाल ही में जापान और किस देश के बीच ऐतिहासिक रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा फिलीपींस के साथ, और ये एक रक्षा समझौता है जो कि किसके खिलाफ है? चीन के खिलाफ, ठीक है। चीन से सुरक्षा प्राप्त करने के लिए जापान और फिलीपींस ने एक ऐतिहासिक रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट पे साइन किया है, ठीक है, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। चलिए ये तो थे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंटरनेशनल और नेशनल थे। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो जुलाई में जो इम्पोर्टेंट डेज़ हैं उनको हम देख लेते हैं यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे पांच दिवस ऐसे लिए हैं जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं और कई बार एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए, पहला है नेशनल डॉक्टर्स डे। तो ये मनाया जाता है एक जुलाई को। इसकी जो शुरुआत हुई थी वो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी और किसकी याद में मनाया जाता है? बीसी रॉय थे जो, उनकी पुण्यतिथि में मनाया जाता है नेशनल डॉक्टर्स डे एक जुलाई को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है इंटरनेशनल पॉपुलेशन डे ग्यारह जुलाई को, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है ये। नेक्स्ट है इंटरनेशनल नेल्सन मंडेला डे, ये मनाया जाता है अट्ठारह जुलाई को। इसके बाद देखेंगे तो कारगिल विजय दिवस, बहुत बार पूछा गया ये क्वेश्चन भी, और ये मनाया जाता है छब्बीस जुलाई को, ठीक है। नेक्स्ट है पांचवा इंटरनेशनल टाइगर डे, तो ये मनाया जाता है उनतीस जुलाई को। तो ये थे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जनवरी सॉरी जुलाई महीने के इम्पॉर्टेंट डेज जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड थे। तो चलिए, आपको वीडियो कैसी लगी, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए। धन्यवाद।